जय हिंद। आज की इस क्लास में हम राजस्थान वनपाल और वनरक्षक भर्ती परीक्षा के पेपर में बार बार रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर याद करेंगे, जो आपके राजस्थान वनपाल और वनरक्षक भर्ती परीक्षा 2022 के नए सिलेबस में भी शामिल हैं। अगर दोस्तों आप भी राजस्थान वनपाल और वनरक्षक भर्ती परीक्षा 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें। और दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान वनपाल और वनरक्षक भर्ती परीक्षा के लिए अब मात्र 25 दिन शेष बचे हैं। इन 25 दिनों में अगर आप राजस्थान वनपाल और वनरक्षक की तैयारी एकदम फ्री में करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको राजस्थान वनपाल और वनरक्षक के सिलेबस में जो भी राजस्थान के टॉपिक हैं उन सभी टॉपिकों का अलग अलग पीडीएफ आपको मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप पीडीएफ के अलावा वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, जहां से आप राजस्थान के सभी टॉपिकों के अलग अलग वीडियो भी देख सकते हैं। तो अब देखते हैं इस वीडियो का आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, बाल गंगाधर तिलक हैं, जिन्होंने भारत स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना की थी। और इस संस्थान की स्थापना है वो साल अठारह सौ चौरासी ईस्वी में की थी और ये पुणे में इसकी स्थापना की थी। किसकी? डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की। और इसकी स्थापना किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक ने अठारह सौ चौरासी में। नेक्स्ट अगला दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले को चौबीसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, राजस्थान का नागौर जिला है जिसको चौबीसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति किसकी अनुशंसा पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, केंद्रीय मंत्रिपरिषद की अनुशंसा पर भारत के सभी राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती हैं, जो अनुच्छेद 155 के तहत की जाती हैं। अगला नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है जो 28 फरवरी को हर साल मनाया जाता है। अगला पांचवा क्वेश्चन है, राजस्थान वित्त निगम की स्थापना कब की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान वित्त निगम की जो स्थापना है जो 17 जनवरी 1955 में की गई थी, जिसका मुख्यालय है जो राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थित है।
नेक्स्ट छठा क्वेश्चन है, किस जिले में राज्य सरकार सबसे अधिक पशु मेलों का आयोजन करती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है डी, राजस्थान का नागौर जिला है जिसमें राजस्थान सरकार के द्वारा सबसे अधिक पशु मेलों का आयोजन करवाई जाते हैं। अगला सातवां क्वेश्चन है, मरु विकास बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, साल उन्नीस सौ छियासठ में राजस्थान में मरु विकास बोर्ड की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट अगला आठवां क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित 122 फुट ऊंचे और 9 मंजिला विजय स्तंभ का निर्माण है जो राणा कुंभा के द्वारा करवाया गया था। अगला नौवां क्वेश्चन है, निम्न में से राजस्थान की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजस्थान में कार्यपालिका का जो संवैधानिक प्रमुख है वो राज्यपाल होता है, जो अनुच्छेद एक सौ चौपन एक के तहत राज्यपाल है वो कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख होता है। अगला दसवां क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत मुख्यमंत्री की नियुक्ति है वो की जाती है। नेक्स्ट अगला बारहवां क्वेश्चन है, बाड़मेर जिले में तिलवाड़ा गांव में स्थित मंदिर किस लोक देवता से संबंधित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, बाड़मेर जिले के तिलवाड़ा गांव में स्थित मंदिर हैं जो मलीनाथ लोक देवता से संबंधित हैं, जहां पर प्रतिवर्ष चैत्र मास में मेला भी लगता है, जो सबसे पुराना पशु मेला भी माना जाता है राजस्थान का। नेक्स्ट अगला तेरहवां क्वेश्चन है, बीसलपुर बांध किस नदी पर स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, बीसलपुर बांध है जो राजस्थान के टोंक जिले में स्थित बनास नदी पर स्थित है। और बीसलपुर बांध है जो राजस्थान की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना भी मानी जाती है। जो बीसलपुर बांध किस जिले में है? टोंक जिले में है और बनास नदी के किनारे पर स्थित है। नेक्स्ट अगला चौदह क्वेश्चन है, रखन नामक आभूषण किसका आभूषण है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, रखन है जो एक दांत का आभूषण है। नेक्स्ट अगला पंद्रहवा क्वेश्चन है, राजस्थान के सभी जिलों में जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, पांचवी पंचवर्षीय योजना है जिसके तहत राजस्थान के सभी जिलों में जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना हुई थी। और पांचवी पंचवर्षीय योजना का जो समय अवधि है वो साल 1974 से लेकर साल उन्नीस सौ उन्यासी तक का समय था।
अगला नेक्स्ट सोलहवां क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना राजस्थान में कब शुरू हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, 2 अक्टूबर साल 2011 में मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना है जो राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा शुरू की गई थी। कब? 2 अक्टूबर 2011 के दिन। अगला सत्रहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्तर पर किस राजस्थानी पोशाक को मान्यता मिली है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है ए, जोधपुरी कोट है जिसको राष्ट्रीय स्तर पर राजस्थानी पोशाक को मान्यता मिली हुई है। नेक्स्ट अगला अठारह क्वेश्चन है, पाँच वर्ष से अधिक कार्यकाल वाली राज्य की एकमात्र विधानसभा सत्र कौन सा था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, पांचवी विधानसभा का जो सत्र है जो पाँच वर्ष से अधिक समय अवधि तक रहा था और पांच विधानसभा का जो सत्र है वो साल 1972 से लेकर साल 1980 तक रहा था, क्योंकि उस समय भारत में आपातकालीन की स्थिति बनी हुई थी, इसलिए इस कार्यकाल अवधि को आठ साल तक रखा गया था। नेक्स्ट अगला उन्नीसवां क्वेश्चन है, बाड़मेर, दक्षिणी जैसलमेर तथा पश्चिमी जोधपुर पशुधन किस वितरण क्षेत्र में आते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, बाड़मेर, दक्षिणी जैसलमेर तथा पश्चिमी जोधपुर पशुधन है जो थार पाकर क्षेत्र के वितरण क्षेत्र में आते हैं। नेक्स्ट अगला बीसवां क्वेश्चन है, कौन सा आधात्विक खनिज राजस्थान में पाया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, अभ्रक आधात्विक खनिज है जो राजस्थान में पाया जाता है और अभ्रक है जो राजस्थान के भीलवाड़ा में सबसे अधिक मात्रा में उत्पादन किया जाता है। अगला इक्कीसवां क्वेश्चन है, भेड़ की कौन सी नस्ल गलीसा ऊन के लिए उत्तम मानी जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, भेड़ की जैसलमेरी नस्ल है जो गलीसा ऊन के लिए सबसे उत्तम मानी जाती है। बाईसवां नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान जनजाति क्षेत्रीय विकास सहकारी संघ की स्थापना कब की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, साल 1976 में राजस्थान जनजाति क्षेत्रीय विकास सहकारी संघ की स्थापना की गई थी, जिसका मुख्यालय है जो राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट अगला तेईसवां क्वेश्चन है, एक नवंबर 1956 से पहले राजस्थान राज्य के प्रमुख जाने जाते थे। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है जो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। यानी एक नवंबर 1956 से पहले राजस्थान के जो राज्य प्रमुख थे वो किस नाम से जाने जाते थे? ऑप्शन है गवर्नर जनरल, राज्यपाल या राज प्रमुख या महाराजा धीराज के नाम से। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। अगला चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्थान ने दिया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है ए, भारत भारतीयों के लिए ये नारा है जो आर्य समाज संस्थान ने दिया था।
अगला पच्चीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में बाइक एम्बुलेंस को शुरू करने वाला राजस्थान का पहला जिला कौन सा बना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान में बाइक एम्बुलेंस को शुरू करने वाला जिला है जो जोधपुर जिला है, जो सबसे पहला जिला बना है। अगला छब्बीसवां क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है जो 7 जुलाई 1948 को दामोदर नदी पर बनाई गई थी, जिस परियोजना का नाम है दामोदर नदी घाटी परियोजना। और यह परियोजना है जो भारत की अधिकतर परियोजनाओं की तरह अमेरिका की टेनेसी घाटी परियोजना पर आधारित है। अगला सत्ताईसवां क्वेश्चन है, स्टेशन दवा पर स्टेशन पर दवा दोस्त के नाम से मेडिकल खोलने वाला रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी राजधानी जयपुर रेलवे स्टेशन है, जहां पर स्टेशन पर दवा दोस्त के नाम से मेडिकल खोलने वाला राजस्थान का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है, जहां पर दवा दोस्त के नाम से दिए गए मेडिकल स्टोर पर सभी प्रकार की जेनरिक दवाएं हैं जो 80% छूट के साथ उपलब्ध रहेगी। अगला नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, बिहू निम्नलिखित में से किसका एक लोकप्रिय उत्सव है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, बिहू है जो एक असम राज्य का लोकप्रिय एक उत्सव या त्योहार भी कहा जाता है। अगला उनतीसवां क्वेश्चन है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा option D, Vivekananda rock memorial है जो राजस्थान के अलावा तमिलनाडु राज्य में स्थित है। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है जो असम राज्य में स्थित है। अगला इकतीसवां क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को मुस्लिम लीग के द्वारा मुक्ति दिवस मनाया गया था। कब मनाया गया था? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को। तो इस सवाल का ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट अगला बत्तीसवां क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, ऑपरेशन फ्लड है जो डेयरी विकास से संबंधित है। और ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम है जो साल 1970 में शुरू हुआ था, जो डेयरी उद्योग से संबंधित एक ऑपरेशन है। अगला नेक्स्ट अंतिम क्वेश्चन है, धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए, यानी धान के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? तो ऑप्शन है सख्त मिट्टी, काली मिट्टी, दोमट मिट्टी या लाल मिट्टी। इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। तो दोस्तों ये थे राजस्थान फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। उम्मीद करता हूँ सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे।
अगर याद हो गया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों एक बार आपको फिर से बता दें कि जो राजस्थान फॉरेस्ट गार्ड के सिलेबस में जो भी सारे राजस्थान के टॉपिक हैं उन सभी टॉपिकों का आपको पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर फ्री में मिल जाएगा। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको वीडियो भी हमारे इस चैनल पर सारी प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा, जिसका लिंक है आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों हम मिलते हैं अगले मॉडल पेपर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।